जहें दोस्तों देखिए आज जो हम question discuss करेंगे वह हम करेंगे GS2 में पूछा गया है question है जो recently अभी UPSC जो मेंस का exam हुआ है 2024 में उसका question अभी हम discuss करते हैं already GS1 complete कर लिया है GS2 discussion चल रहा है question देखिए क्या पूछा गया है कि आपको critically analyze करके बताना है कि अभी जो हमारी country का diplomatic economic और इस्टेटिक रिलेशन है वह Central Asia Republicans के साथ जो develop हो रहा है जो की regional और global geopolitics पे भी वह क्या कर रहा है अपने significance role play कर रहा है increase कर रहा है उसकी जो महात्व है वह बढ़ रहा है उसको discuss करता हूं मैं कि आपको लगता है कि और भी जो कुछ points होने चाहिए थे वह आप comment box में mention कर सकते हैं तो देखिए बिना time waste कि चलते हैं अपने answer writing discussion पे आप लोग को अच्छे से पता होगा कि में answer writing कितना importance होता है खासकर कि जब आप UPSC जैसे exam की preparation कर रहे होते हो तो देखिए आज को जो हमारा answer discussion चलेगा वो कुछ example के basis पे हम discuss करेंगे और कुछ main points discuss करेंगे जो कि according to question है सबसे पहले हमारा point हम जो point discuss करेंगे वह होगा हमारा strategic interest अगर हम strategic interest की बात करते हैं यानि कि जिसे हम कहते हैं राजनेतिक जो रूचियां है सबसे पहले आप यह समझे कि international level पे ना तो कोई हमारा पर्मामेंट होता है और ना कोई पर्मामेंट होता है सारा खेल करता है अपने अपने interest पे तो उसी के basis पे international relation क्या करता है काम करता है और यह question का अगर आप background देखोगे ना तो यह आपको दो topics से नज़राएंगा पहला नज़राएगा current affair और दोसरा नज़राएगा international relation इसका background है तो देखे अगर हम interest की बात करते है strategic interest की बात करते है तो इंडिया की जो location है वह ऐसी location बनाता है जहां पर अगर हम central asia republicans की बात करते है तो एक countering regional influence बनाने का काम करता है जैसे कि अगर हम बात करें चाइना belt road intensive के बारे में तो क्या करता है और एक जो managing security threats है उसको क्या करता है यानि कि जो भी security threats है उसको manage करने का काम करता है तो इस पेसिफिक लिए अगर हम बात करते है कहां पर अफगानिस्तान के अंदर में in short कि भारत का जो अस्थान चीन belt android intensive है जैसे जो छेतर परभाव है regional influence जो है उसका मुकाबला करने के लिए एक special क्या सकते हैं या विसेश रूप से अफगानिस्तान में जो सुरक्षा है यानि कि जो सुरक्षा threat है सुरक्षा को लेकर कि जो खत्रा है उसको manage करने के प्रवंद के लिए क्या है कि आविशक्ता बनाता है यानि कि जो हमारा Central Asia Republicans आपको देखने को मिलेगा दूसरा point टेंगल के आता है economic engagement यानि कि अगर हम trade between India and CARS की बात करते हैं यानि कि Central Asia Republicans की बात करते हैं वह आपको काफे अतक क्या देखने को मिलेगा लेकिन अगर हम expanding के बात करते हैं जैसे कि energy expanding करना या जो पार में कि फर्मा में city calls होते हैं या हम IT इंडियनिस की बात करते हैं कहीं न कहीं Central Asia policy जिसका मेन उद्दिस क्या है कि जो economic style है उसको क्या करना strong बना के रखना यानि कि उसको मजबूत मजबूती करना मजबूत प्रोबाइट कराना energy security की बात करते हैं तो जो Central Asia Republicans है वो काफे जादा क्या है रिच है energy resources के लिए पेसिफिकली अगर हम बात करते हैं जैसे काफेस्तान के बारे में यहां तुर्कमिनिस्तान के बारे में तो कि इंडिया की जो growing energy है आज के टाइम पे भी हमारी country में क्या है कि जो energy resources है उसकी काफी जादा क्या है demand है तो इंडिया एक तरीके से क्या है energy supply के लिए क्या देखत सकते हैं तो जैसे हमारी country के तुवारों कुछ प्रोजेक्ट बनाएं डेवलप किये गए जैसे हम तापिक की बात करते हैं जिसमें तुर्कमिनिस्तान अफगानिस्तान पागस्तान और इंडिया पाइपलाइन आता है तो जैसे आपने class 10th की जिए जिए उसमें lifeline of Indian economy अगर उसमें टॉपिक में एक्जामपल के तौर पी जैसे तापी जैसे प्रोजेक्ट को आप मेंशन कर सकते हैं अगर हम Central Asia Republicans की बात करते हैं तो वह हमारी country के लिए ऐसा पॉर्चिटिन्स प्रोवाइट कराता है जिसमें हम बिल्ड कर सकते हैं इंफ्लेंस जो की स्टेटिकली जो में हम Chinese और जो रसियन इंफ्लेंस है उसको हम क्या कर सकते हैं बालेंस कर सकते हैं जैसे कि अगर सिल्क रोट की बात करते हैं यह आपको क्लास 10 की हिस्ट्री में भी देखने को मिल जागा जब आप ग्लोबल मेकिंग वल्ड के बारे में आप देसकर पढ़ेंगी चैप्टर तो उसमें आपको सिल्क रोट के बारे में नज़र आ जागा अगर हम इस्टोरिकल बात करते हैं तो सिल्क रोट करने का काम करता है एक तरीके से कल्चर एफ एफिनेटीज इंडिया को जो की सॉफ्ट पावर बनाता है डिजन के अंदर में डिप्लोमेटिक जो रिलेशन हो हुई है बट साथ में कुछ चैलिंज भी रही है अगर हम लॉजिक स्टेल जो भी हमारे लॉजिक स्टेल इसू है उसको अगर हम क्या बात करते हैं कॉम्पिटेटिंग कर देते हैं तो मतलब आप यह समझे जो भी हमारे लॉजिक स्टेल जो इसू है या हम कॉम्पिटेटि पर लेकर रहा है और ग्लोबल पॉलिटिक के अंदर में अब देखिए कुछ एक्जामपल हम डिसकस करते हैं अगर हम बात करते हैं तो इंडिया आज के टाइम पर क्या कर रहा है किसके साथ Central Asia जिसमें किस-किस मुद्व पर बात की जाड़ी क्या कि अड्रिस कि जाड़े जो भी हमारे सिग्रोटी कंसर्स हैं अफगानिस्तान के अंदर में यह कउंटर करना कि टेरिरिज्म को आतंकबाद को कैसे काउंटर करना इंडिया आज की टाइम पर सपोर्ट करता जो भी इंटें मतलब कि अगर हम उजबे किस्तान के वारें बात करें तो उसके साथ मिल करके जो चरम बंति हैं उसको रोकने का प्रयास आज भी हमारी कंट्री के द्वारा क्या है किया जा रहा है उसमें वह क्या कर रही है कॉलिबरेट कर रही है इनरजी और स्पर्ष लこれはगि निट की बात गरते उजा फिशन इंडिया एंपोर्ट करता है और यूरेनियम यौरेनियms कहां से कज्बरेटस अगरेंस सनॉव मारी के जलो चले वर्क करता है तापी यह तुर्कमेनिस्तान औक पाकीश्zenพ न चाहिए 2 प्रोजग्ट तो से हम च वह हम क्या कर सकते हैं इमपोर्ट कर सकते हैं उसके बदलिकंस को अफगानिस्तान से जोड़ सके और जो डिपेंडेंची है जैसे कि लिभी जाया जाता है उसका हम्हां विभर सेको किया से डिपेंडेंसी कि मुझे है जrint उब क्या करना उसको गंट्रोल करना और को बढ़ावा देना और इंड़िया क्या चाहता है कि आज के टाइम पे वह बाईलेंस कर सके जो भी पावर फे डाइनमी सेंत्रल फिल्ट heus क्या किया सके मैं ऐस्क्री मैं हिस्ट्विकल कर गर भारत यानि की जो हमारा प्यारा देश है एंड सेंट्रल एसे रिपब्लिकन आज के टाइम पर क्या कर रहा है एक हिस्टोरिकल करेक्शन आपको देखने को मिलेगा जैसे सिल्क रोड तो जो कल यह क्या बनाता कहीं एक हमारी कंट्री के साथ जो कल्चर बॉंड्स है उसको अलाव करतावर न कल्चर जो फेस्टिबल सोते जो और गिनाइस किया जाते हैं इंडियन एंविसी द्वारा तो यह सारी चीज़ आपको देखने को मिल जागा तो इस एक्जामपल्स के बेसेस पर हमें यह समझ में आता है यह हमें देखता है कि आज के टाइम पर जो हमारा देश है उनकी जो एकडिक कॉश्चोंस जो हमारा आंसर था प्री आपको लगता है कि इसके अलाबावा भी कुछ इंप्रेंट पॉइंट हो सकते हैं में दbreoplan रिकर्ट को रिक्राइब में को ही सेजेशन है तो वह भी आप बता सकते है यह वीडियो पसंद आ रहे है तो आप ये जेयर कर सकते चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्स फूर्ड वाचिंग फ्रेंट टेक कियर जैहिन